नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है peepoye में। ये वीडियो बहुत डिमांड में है, बहुत सारे डीएम्स, बहुत सारे ईमेल्स कल रात से मेरे पास आ रहे हैं कि भाई आपका क्या कहना है इस बारे में, क्या elvish yadav fake hindu है? elvish yadav ने munawar faruqui को गले लगा लिया भाई साहब, ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो एंटी हिंदू है। मतलब I will tell you कि मेरा Opinion क्या है इस बारे में, और यहाँ मैं ढंग से डिकोड कर देना चाहूंगा कि पूरा मामला क्या है और क्या elvish yadav एक बढ़िया इन्फ्लुएंसर है, एक घटिया इन्फ्लुएंसर है, फेक इन्फ्लुएंसर है, fake hindu है। क्या हिंदू होने का सर्टिफिकेट बांटना सही है? क्या you have freedom and you have right to speech? क्या आपकी फ्रीडम है अपना धर्म एक्सप्रेस करने की, अपने रिलीजन को एक्सप्रेस करने की, जैसा आप चाहें? Yes, constitution gives you that right. तो मेरा Opinion आपको बड़े सिंपली पता चल जाएगा डीकोड करते हुए इस पूरे मामले को। तो पहले मैं बता देता हूँ ये सारा मामला कहाँ से जन्मा। जो चैरिटी लीग Sachin Tendulkar और कई और लोगों ने जो स्टार्ट करी है, जिसमें obviously Sachin Tendulkar, Akshay Kumar and many the people, Irfan Pathan, Yusuf Pathan, बहुत सारे लोग, munawar faruqui, elvish yadav, Hrithik Roshan, Kunal Khemu and there so many people, Aamir who is physically disabled, all all were taking part. और उसमें elvish yadav भी थे। और एक स्पोर्ट्स मैच के दौरान elvish yadav हग करते हुए दिखाई दिए गए एक पिक्चर में munawar faruqui को, which was more like अभी तूने मेरा को छक्का मारा, मैंने तेरा विकेट ले लिया, देखा अब, you know it's like एक फील्ड पे ऐसा हो जाता। नाउ अब इस पे दो पहलू हैं। क्या elvish yadav ने जो munawar faruqui को एक मैच के दौरान, एक charity match के दौरान जो हग किया, क्या उससे elvish yadav एक Fake hindu हो जाता? munawar faruqui को गले लगाने से कोई फेक या ट्रू हिंदू वैसे भी आप कैसे कैसे उसको जज कर सकते हो? अब जैसे ही मैच टेलीकास्ट हुआ तो ये फोटोज मुनावर और एल्विश की वायरल होने लगी। सब लोग बोलने लगे भाई एल्विश अब एल्विश नहीं रहा, अब हिंदू वाला एल्विश नहीं रहा, ये pro-Hindu नहीं रहा, अब तो ये चेंज हो गया, ये तो मुनावर के साथ मिल गया है, ये Fake hindu है, ये एंटी हिंदू है और पता नहीं क्या क्या। अब ये कौन करवा रहा था कौन नहीं पता नहीं, पर हाँ बहुत जल्दी shame on elvish trend करने लगा हर जगह। अब ये भी हो सकता है कि भाई, अ, एल्विश के सितारे ही गर्दिश में हो, क्यूरियोसिटी हुई, बड़ा सोचा मैंने कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब मैंने वो मैच नहीं देखा था और मैं बहुत सोच में पड़ा हुआ था कि भाई ऐसा कैसे हो गया। आज तक जो एल्विश जो अपनी गाड़ी के पीछे भी जय श्री राम लिखवाता था, आज उसको लोग एंटी हिंदू या Fake hindu क्यों बोल रहे हैं। फिर मैंने खुद वो फोटोज देखी। अजीब सी बात यह है कि देखिए elvish yadav ने पीछे राम मंदिर का भी बड़ा प्रचार किया और सितारों की बात कर रहे हैं, राम मंदिर की बात कर रहे हैं, तो और चीज बता दूं, पीछे 2017 में एक आर्टिकल बहुत वायरल हुआ था जिसमें एक एस्ट्रोलॉजर ने ये प्रेडिक्शन करी थी कि जैन 2024 में ही राम मंदिर बनेगा, और ये भी सुप्रीम कोर्ट से 2 साल पहले। Can you imagine? और वैसा ही हुआ। ये आर्टिकल पढ़ने के बाद मुझे बहुत क्यूरियोसिटी हुई। मैंने कहा कि भाई मैं खुद पे एक्सपेरिमेंट करता हूँ, ऐसे किसी भी चीज़ को पढ़ के आप उस पर बिलीव नहीं कर सकते। मैंने अपनी मदर से बोला भाई कोई है कोई ऐप जिससे मैं अपनी जन्म पत्री वगैरह दिखा दूँ, तो उन्होंने Astrotalk बोला। अब Astrotalk डाउनलोड करते ही मेरे साथ कुछ शॉकिंग हुआ। सुनो पहले। अब पल्लवी जी जिनसे मेरी बात हो रही थी, उन्होंने सीधा मेरे से मेरी बर्थ टाइम मांग लिया, और जैसे ही मेरा बर्थ टाइम मांगा उन्होंने बोला कि भाई आप social media से तो नहीं हो, एंटरटेनमेंट से तो नहीं हो। मैं हैरान, मैंने कहा ये कैसे भाई, ना मैंने नाम बताया ना उन्होंने मेरी शक्ल देखी, ये बस सीधा बर्थ डेट एंड टाइम से उन्होंने ऐसे कैसे पता लगा लिया। और फिर मैंने थोड़े से क्वेश्चंस करे कि फैमिली कैसे रहेगी, रिलेशनशिप कैसे रहेगी, 2024 में मेरा करियर कैसा रहेगा, और एक एक बात सही साबित हो रही है। और मैं तो कहता हूँ एल्विश को भी ये चीज़ कर डालनी चाहिए। अब किसी के साथ ऐसी कंट्रोवर्सीज हो रही हो या किसी के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो, किसी के करियर की बात हो, कई लोग जॉब के इंटरव्यूज देते रहते हैं पर जॉब नहीं मिल पाती। और आप भी क्यूरियस हैं तो मैं Astrotalk का जो link है वो दे देता हूँ वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर लेना, पहली चैट फ्री मिल जाएगी। और एल्विश अगर तुम सुन रहे हो तो मुझे लगता है तुम्हें भी बहुत सख्त ज़रूरत है आज ही, हाँ अभी। तो वापस आते हैं, I believe कहानी तो हो गई, पर जैसा मैं आपको बता रहा था कि एल्विश के मुझे लग रहा है सितारे गर्दिश में है, क्योंकि एल्विश जो अपने आप को कट्टर हिंदू बोलता है, जिसने हिंदू धर्म को बहुत प्रोपोगेट किया है, उसको आज लोग एंटी हिंदू और Fake Hindu बोल रहे हैं। इसके बारे में कितना सच है कितना झूठ है मैं आपको बताता हूँ। तो ये इसका भी कुछ बैकग्राउंड है। तो munawar faruqui जो अभी बिग बॉस जीता है, उसने पिछले टाइम में कुछ अपना कॉमेडी स्टैंड अप करते हुए हिंदू भगवानों के खिलाफ रोस्ट किया था, उनका मजाक उड़ाया था, जो कि बहुत गलत है। मैं तो कहता हूँ किसी भी धर्म, चाहे मैं हिंदू हूँ, पर अगर आप किसी मुसलमान का भी धर्म या किसी सिख का भी धर्म या किसी ईसाई का भी धर्म उसका मजाक उड़ाते हो तो वो गलत है। You should never hurt anybody sentiment. जिसका भी रिलीजन के सेंटिमेंट्स है उसके खिलाफ आपको नहीं बोलना चाहिए। और इंडिया में तो खासकर हमारा कंट्री एक सेकुलर है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें सेकुलरिज्म की बात करता है, तो हम लोगों को तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, हर किसी को जज नहीं करना चाहिए। कोई कहाँ पैदा होता है उससे उसको जज नहीं करना चाहिए, उसकी डीड्स उसके कर्मों से उसको जज करना चाहिए, जनरलाइज नहीं करना चाहिए चीज़ों को, राइट। अब munawar faruqui ने जो किया वो बिल्कुल गलत है, उसने उसकी सॉरी भी ढंग से नहीं मांगी, बिल्कुल गलत है। पर क्या उसके लिए उसको माफ कर देना चाहिए और मूव ऑन करना चाहिए? मेरे ख्याल से सेकंड चांस किसी को भी देना चाहिए। अगर वो फिर से वो चीज़ रिपीट करता है तो हाँ, फिर वो चीज़ गलत है। पर क्या वो बंदा एक्चुअली में विलन है? क्या वो बंदा बहुत घटिया इंसान है या उससे गलती हो गई? और क्या उस गलती के लिए माफ़ी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? क्या हम लोग सब गलतियां नहीं करते? तो अगर उसने वैसे भी हक कर लिया होता तो मैं तो कहता हूं कि उसको आप elvish yadav को Fake Hindu नहीं कहोगे इस बात पे। पर अब आते हैं कि elvish yadav ने उसको हक किया, किस मौके पे किया, कैसे किया। तो अगर आप स्पोर्ट्स मैच खेल रहे हो, एक charity match खेल रहे हो जहां बहुत सारे लोग आए हुए हैं, बहुत सारे लोग हैं, फोटोज खिंचवा रहे हैं, अमिताभ बच्चन है, एवरीबडी वाज there, right. तो वहां आपको एक रंजिश, you know, it looks very odd, everybody would look down on you. अगर आप एक पर्सनल वेंडेटा लेकर इतनी बड़े मुकाम पे आते हो जहां चैरिटी हो रही है, किसी अच्छे मकसद के लिए वो गेम हो रहा है, तो आपको सारी चीजें भुला के वहां स्पोर्ट्समैनशिप दिखानी चाहिए। और अगर आप वहां स्पोर्ट्समैनशिप दिखा रहे हो तो इसलिए नहीं दिखा रहे because आप उस चीज का फायदा उठाना चाहते हो, या आपको अब आप चकाचौंध की दुनिया में आप सेलिब्रिटीज के साथ हो तो आप अलग हो, आप हिपोक्रेट हो गए हो, नहीं, क्योंकि वहां you have to behave, you have to have some kind of etiquette. तो अगर वहां आप किसी को हग कर रहे हो या स्पोर्ट्समैनशिप के दौरान कर रहे हो, कोई ऐसा मोमेंट आ गया, तो आप वो इसलिए कर रहे हो because you वहां का मूड आपको अच्छा रखना है, पॉजिटिव रखना है, जिससे ओवरऑल आपको ऐसे मौके मिले और आप ऐसी चीजों में और कॉन्ट्रीब्यूट कर पाओ, लोग आपको एक सही इन्फ्लुएंसर समझें। अब ऐसा अनपढ़ों और जाहिलों वाला लॉजिक अगर लगाया जाए कि मुनावर को हक करना या ना करना आपके हिंदू होने या ना होने को दर्शाता है, तो फिर तो munawar faruqui ने यहाँ जब Sachin Tendulkar को आउट करा और उसके बाद जो भी उनकी टीम थी पिंक वाली Khiladi XI, जिसमें अक्षय कुमार थे, प्रतीक बब्बर थे, रॉबिन उथप्पा, जो सारे मुनावर को हक कर रहे थे वो सारे अब नॉन हिंदू हो गए, Fake Hindu हो गए। फिर तो इस लॉजिक के हिसाब से तो ये क्या बेसिर पैर की जाहिलों और गवारों वाले लॉजिक लोग देते हैं, जो मैंने अभी डिकोड करा है। I think this is what is most important to understand. तो मुझे नहीं लगता इस सारे मामले में कोई भी आपको सर्टिफिकेट दे कि आप Fake Hindu हो या आप आ, सही हिंदू हो, आ, वो ठीक है। और कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है इंडिया में, इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशन आपको बताता है कि आपको कैसे कोई चीज़ प्रीच करनी चाहिए और कैसे कोई चीज़ माननी चाहिए और कैसे आपको पूरी फ्रीडम है कि आप अपना रिलीजन कैसे प्रैक्टिस करते हो। दूसरा, इसमें एक और चीज़ है कि कई लोग ऑब्वियसली बोलेंगे कि आकाश भाई आप तो हमेशा elvish yadav की सपोर्ट में करते हो, उसने इतने गंदे काम किए हैं। तो देखो, मैं elvish yadav की कॉमेडी वीडियो से उसको जानता हूँ। I just came into this community couple of years back, मुझे उसके बारे में पता भी नहीं था बिकॉज मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड से था। जब मुझे देखा, मैंने उसको देखा कि हर्ष बेनीवाल, आशीष चंचलानी, ऐसे लोग, भुवन बाम, कैरी मिनाटी, ऐसी Elvish Yadav is also creator. So from that standpoint उसके कॉमेडी वीडियोस मुझे लगेगा हाँ सही है, मतलब हंसी मजाक करता है, अमित भड़ाना जैसे। तो उसके बाद बिग बॉस में आया, बिग बॉस में उसका मुझे अच्छा लगा, मैंने उतना उसको फॉलो नहीं किया उन चीज़ों को। बट हाँ, कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हैं अभी मैंने देखा, जैसे किसी को उसे थप्पड़ मार दिया क्योंकि उसने उसकी माँ को गाली दी, तो या उसके कोई कमेंट्स जो कि थोड़ा सा मेल शॉविनिस्ट कमेंट्स होते हैं जो मजाक में हो जाए जो भी हो, मैं उनको डोज बिल्कुल नहीं करता। अभी आई बिलीव मैक्सटन वाला भी कोई किस्सा है जिसमें उसने, मैक्सटन ऐसा बोल रहा है कि वो सात आठ लोगों को लेकर आया था, जान से मारने की धमकी दी और उसका जबड़ा बबड़ा तोड़ दिया। तो अगर ऐसा है तो ये सरासर गलत है, किसी को भी वायलेंटली थ्रेट करना एक क्राइम है। और, और अगर आप इतने बड़े इन्फ्लुएंसर हो तो आपको एक सही एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। और मैं पर यह जानना चाहूँगा एल्विश से, इस पूरे इंसिडेंट का, स्पेशली maxtern वाले इंसिडेंट का बैकग्राउंड क्या है।
भाई साहब जान से मारने की धमकी दी गई है और मैं तो अकेला था, लेकिन एल्विश भाई साथ में बहुत सारे बंदे लाए थे। तो इसकी ना मैं फुल वीडियो सुबह डालता हूँ, अच्छे से सब देखना क्या हुआ, हमारे पास भी रिकॉर्डिंग है। तो मैं तो फिलहाल ठीक हूँ, बस यहाँ पे चोट आई है, वो भी ये आठ लोगों से लड़ने के बाद आई है। कितने थे, आठ या बारह?
आठ दस थे।
आठ दस थे, हाँ ठीक है।
और अगर Elvish you are listening to this, मैं चाहूँगा तुम आओ बात करो मेरे प्लेटफॉर्म पे, मैं कुछ ब्लंट सवाल पूछना चाहूँगा, कुछ सारी कंट्रोवर्सी जो जुड़ी हुई हैं उससे अराउंड मैं सवाल पूछना चाहूँगा एल्विश से। आइए और बात करते हैं, बिकॉज बड़ा ज़रूरी है लोगों को जानना कि elvish yadav सही में क्या सोचता है। मैं इतना ही कहूँगा गाइज, ऐसे ही कंट्रोवर्शियल मुद्दे, ऐसे गर्मा गर्म मुद्दे, उनमें मेरी क्या Opinion है, मेरी क्या राय है, अगर आपको जाननी है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye, अब कुछ नहीं छुपेगा।